Namaskar Doston. दोस्तों ये तो आपको पता ही है कि एकनाथ शिंदे अपने गांव चले गए हैं, लेकिन गांव जाने से पहले उन्होंने किया क्या? गांव जाने से पहले उन्होंने दो बड़ी चीजें की। दिल्ली से लौटने के बाद उन्होंने महायुति की मीटिंग में जाने से इनकार कर दिया, यानी bjp, एकनाथ शिंदे और अजीत पवार, इनकी जो मीटिंग प्रस्तावित थी मुंबई में, जिस मीटिंग के लिए अमित शाह और नड्डा ने कहा था कि आप लोग मुंबई में जाकर एक मीटिंग करिए और वहीं ऐलान कर दीजिए, उस मीटिंग में एकनाथ शिंदे नहीं गए। और एकनाथ शिंदे नहीं गए तो ये मीटिंग हो भी नहीं पाई दोस्तों, ये मीटिंग कैंसिल हो गई। लेकिन इसके अलावा जो काम एकनाथ शिंदे ने किया वो ज्यादा अहम था। एकनाथ शिंदे ने एक मुलाकात की और यह मुलाकात किसी और से नहीं, शरद पवार के सबसे करीबी नेता जितेन्द्र आव्हाड़ से हुई। यह मुलाकात वर्षा बंगले पर हुई और जितेन्द्र आव्हाड़ और एकनाथ शिंदे के बीच लंबी बातचीत हुई। दोस्तों, महाराष्ट्र के राजनीतिक विश्लेषकों का ऐसा कहना है कि दरअसल एकनाथ शिंदे शरद पवार के संपर्क में हैं और जितेन्द्र आव्हाड़ ने इसीलिए एकनाथ शिंदे से मुलाकात की। अब दोस्तों आप ये देखिए कि एकनाथ शिंदे के विधायक, महाविकास अघाड़ी के विधायक, इन दोनों को जोड़ लीजिए और अगर इसमें अजीत पवार को जोड़ लीजिए तो यह संख्या 146 हो जाती है, यानी बहुमत के आंकड़े को छूती है। हो सकता है कि यह बात आपको हैरान करे, लेकिन महाराष्ट्र में ऐसा नहीं है कि पहले ऐसा हुआ नहीं है और राजनीति में दोस्तों कुछ भी संभव होता है। पहले भी bjp सिंगल लार्जेस्ट पार्टी होने के बावजूद अपना मुख्यमंत्री नहीं बना पाई और आज भी जब Bharatiya Janata party single largest party है, उसके बावजूद 8 दिन में वो मुख्यमंत्री तय नहीं कर पा रही है। अब दोस्तों आखिर जितेन्द्र आव्हाड़ को क्या जरूरत थी एकनाथ शिंदे से मिलने की, और वो भी तब जब वो दिल्ली से नाराज होकर लौटे और अपने गांव जाने वाले थे, उससे पहले एकनाथ शिंदे और आव्हाड़ की मुलाकात हो गई। दोस्तों जितेन्द्र आव्हाड़ एनसीपी के बड़े नेता हैं और शरद पवार के साथ चट्टान की तरह खड़े रहते हैं। शरद पवार महाराष्ट्र के सियासी चाणक्य हैं, हवा का रुख भांपना जानते हैं। एकनाथ शिंदे और जितेन्द्र आव्हाड़ की मुलाकात क्या कुछ कहती है। और इस बीच यह भी कहा जा रहा है कि एकनाथ शिंदे कोई बड़ा ऐलान करेंगे, वो इतना बड़ा ऐलान करेंगे कि महाराष्ट्र की सियासत में भूचाल आ जाएगा। और सिर्फ महाराष्ट्र में क्यों आएगा दोस्तों, दिल्ली में भी एकनाथ शिंदे के साथ सांसद हैं, वहां भी हलचल बढ़ेगी। भारतीय जनता पार्टी को यह बात हजम नहीं हो रही है कि दिल्ली में मीटिंग करके लौटे एकनाथ शिंदे ने एनसीपी के नेता शरद पवार के करीबी जितेन्द्र आव्हाड़ से मुलाकात क्यों की और उसके बाद वो अपने गांव चले गए। अब गांव से लौटेंगे तो कहा जा रहा है कि ऐलान करेंगे, वो ऐलान क्या होगा? क्या एकनाथ शिंदे महायुति छोड़ने का ऐलान कर सकते हैं? और अगर महायुति छोड़ते हैं, हालांकि उस स्थिति में महायुति की सरकार पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा दोस्तों, क्योंकि बहुमत है और अजीत पवार फिलहाल साथ में हैं, तब तक तो महायुति ठीक है। लेकिन नुकसान होगा मराठा वोटर्स का, नुकसान होगा बीएमसी में, और भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र में अपना कोई नुकसान नहीं करना चाहती। लेकिन दोस्तों, महाराष्ट्र के सियासी गलियारों में इस बात की चर्चा जबरदस्त हो रही है कि एकनाथ शिंदे और जितेंद्र आव्हाड की मुलाकात से आगे क्या होगा। क्या एकनाथ शिंदे शरद पवार के संपर्क में है? वैसे भी शरद पवार से वो अक्सर राजनीतिक तौर पर सलाह लेते रहे हैं, तो क्या इस बार भी वो शरद पवार से ही सलाह ले रहे हैं? क्योंकि इस मुलाकात की वजह से महाराष्ट्र का सियासी पारा बहुत बढ़ गया है दोस्तों। अब क्या कुछ होगा महाराष्ट्र में, उस पर नजर बनाकर हमने रखी है अपनी, और इस मुलाकात के बाद एकनाथ शिंदे क्या ऐलान करने वाले हैं वो भी जानना बेहद अहम होगा। फिलहाल के लिए इस खबर में मेरे साथ इतना ही। आप इस पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा।